Hello everyone, welcome back to GATE And Tech. And आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि जिस चीज़ का आप लोग बहुत इंतजार कर रहे थे वो चीज़ आ चुकी है, और वो चीज़ क्या है वो आपको मैं अभी बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कि आपका अपना ही चैनल है और रिसेंटली वीडियोस मैं इसमें डाल ही रहा हूं मेंटरशिप प्रोग्राम IIITH के लिए, और एप्टीट्यूड को कैसे प्रिपेयर करना है, 600 क्वेश्चन की सीरीज, टेक्निकल सब्जेक्ट को कैसे प्रिपेयर करना है, वो अभी 6 बजे लाइव हो ही जाएगा। और ये वाला वीडियो है वो आपका जैसे गेट 2024 में जो लोग रैंक लाए हैं या फिर जो रैंक नहीं भी लाए हैं वो शेयर करना चाहते हैं अपना एक्सपीरियंस, वो शेयर कर सकते हैं। तो जिस चीज़ का आपको इंतजार था वो चीज़ आ चुकी है। वो चीज़ है आपका IIITH P G double E, IIITH P G double E है आपका। जैसे ही आप सर्च करोगे यहाँ पे दिख रहा है आपको post graduate entrance examination P G double E है ना, ओपन, ओपन हो चुका है, ओपन हो चुका है। दैट मीन्स इसके फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं और आज से ही स्टार्ट हुआ है, अभी जस्ट कुछ दिन पे, कुछ देर पहले ही आ, ये स्टार्ट हुआ है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को एक वीडियो बना देता हूँ, है ना, सारे डिटेल्स वगैरह कवर कर देता हूँ। अगर आप लोगों को नहीं पता है और अगर आपने ऑलरेडी देख लिया है तो भी इस वीडियो को देख लो ना, देख लेना, क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें नई नई मिल सकती हैं, कुछ ना कुछ इसमें सीखने को जरूर मिल सकता है ना। चलो, सो यहाँ पे आपका जस्ट सेकेंड में थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। ओके, यहाँ पे ओके, यहाँ पे आपका वेबसाइट है, यहाँ पे आपका अबाउट पीजी डबल ई आप देख सकते हैं। साथ पे एम टेक होता है आपका, एम एस भी होता है और पी एच डी भी होता है ना, तीन प्रोग्राम है बेसिकली इनके। ओके, इंपॉर्टेंट डेट्स, डेट्स की मैं बात करूं, ApplicationPortal आपका स्टार्ट हो ही चुका है आज से, जो कि 20 फरवरी है, है ना, और क्लोज हो जाएगा 1 अप्रैल को। तो मैं तो कह रहा हूँ आज ही कल में भर दो फॉर्म, क्या दिक्कत है लेने की, है ना, टेंशन लेने की क्या जरूरत है फालतू में <clears throat> कि आप लोग लास्ट डेट के लिए क्यों बैठे रहोगे, है ना। फिर फॉर्म फिल करो, उसके बाद स्टडी करो बिंदास तरीके से, है ना। फॉर्म फिल, फॉर्म की डेट वेट की फिर आपको टेंशन ही नहीं रहेगी कोई। और एक चीज और, एंट्रेंस एग्जाम जो फोर्थ मई को है ना, फोर्थ मई को है, तो अराउंड सेवेंटी थ्री सेवेंटी टू डेज है, तो सेवेंटी फाइव डेज में मान के चलता हूँ, क्योंकि आप एक्स्ट्रा मेहनत करोगे, है ना। सेवेंटी फाइव डेज अगर मैं मान के चलूँ आज से, ओके, आई थिंक सेवेंटी, सेवेंटी ही डेज हैं, बट हाँ सेवेंटी डेज मान के चलते, जितने भी आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फोर्थ मई को आपका एग्जाम होना है 2 बजे से 5 बजे। ओके, तो 2 बजे से जो 5 बजे स्टूडेंट्स सोते वगैरह हैं तो वो थोड़ा सा अपना साइकोलॉजिकली वो चीज़ चेंज कर सकते हैं धीरे धीरे करके, कि उस टाइम स्लॉट में ना सो, उसमें तो अपना पढ़ाई करें ताकि आपको नींद भी नहीं आए, क्योंकि गर्मियों का मौसम आ रहा है, आप जानते हैं गर्मियों का मौसम आ रहा है और नींद जबरदस्त आती है। अगर आप रात में जागते हैं या फिर दिन में आपको सोने की हैबिट है जैसा जो भी है, तो बट आपको आलस सा रहेगा, आलस में आप एग्जाम अच्छे से अटेंड नहीं कर सकते, तो आपको आलस दूर भगाना है। ओके, उसके अलावा जो मास्टर ऑफ साइंस है आपका by research interview on campus 5 और 6 जून को होगा ऑन कैंपस में।
एम टेक में आपका कोई इंटरव्यू नहीं है, है ना, एम टेक में आपका कोई इंटरव्यू नहीं है। पीएचडी में जो इंटरव्यू है ऑन कैंपस होगा सेवन और एट जून। ओके, तो जो लोग मास्टर ऑफ साइंस और पीएचडी के लिए कर रहे हैं वो आराम से डेट देख सकते हैं। फाइव सिक्स को आपका master of science that means MS का इंटरव्यू रहेगा, है ना, Research के लिए, और पीएचडी का आपका इंटरव्यू रहेगा सेवन और एट को। ओके, और एम टेक में अभी कोई भी इंटरव्यू वगैरह इसमें कुछ है नहीं। और वन मोर अनाउंसमेंट देखिए, admit card will be issued approximately ten days before the exam date. Okay, ten day, दस दिन पहले आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा आपका एग्जाम सेंटर कहाँ है, है ना, कौन सी सिटी में है, कहाँ पे है, वो सारी चीजें आप देख ही सकते हैं उसमें, है ना, कोई दिक्कत की दिक्कत की बात ही नहीं है उसमें। ओके, चलो अब देखते हैं हम लोग ड्यूरेशन क्या है आपके प्रोग्राम की। एम टेक की भैया दो दो साल है। एम टेक Research वाला है जो master of science M S that means M S research, वो भी आपका दो साल और पीएचडी आपका पांच साल है ना। पांच साल जैसे प्रधानमंत्री का रहता है ना कार्यकाल पांच साल का, ऐसे पीएचडी का भी पांच साल का कार्यकाल है इसमें। ओके <laughs> चलो हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया प्रोग्राम्स क्या है, क्या है, क्या है इस टेबल में, है ना, क्या है इस टेबल में देखते हैं। प्रोग्राम है आपका एम टेक, डिसिप्लिन आपकी कौन कौन सी ब्रांच अलाउड है इसमें, computer science and engineering, CSE that means इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देख सकते हैं B B tech, M E M tech, all branches, है ना, और M S C, M C A, M A math से, है ना। तो अगर ये सारी चीजें हैं आपकी तो आप एम टेक कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस से। Okay okay, B B tech, M E M tech, all branches लिखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ ऑल ब्रांचेस लिखा है, M S C, M C A और एम ए, एम ए यहाँ पे मैथ्स से होना चाहिए। एम सी आपका ऑलरेडी कंप्यूटर से होता है और एम एस सी भी आई थिंक वो कंप्यूटर वाला ही होगा। और आपको कोई भी दिक्कत जाती है ना तो इनका कॉन्टेक्ट नंबर वगैरह लिखा है, ईमेल आईडी वगैरह, तो यहाँ पे आप जाके पूछ भी सकते हैं ना। Okay, computer science and information security C I S S भी है इसमें, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं ना। इसके इस, एक ही एग्जाम होगा बेसिकली, है ना, स्ट्रीम अलग अलग ही, कोई सी भी एक स्ट्रीम चूज कर सकते हैं आप लोग, है ना, तो ये देख सकते हैं। और कंप्यूटर एडेड स्ट्रक्चरल Engineering है, B B tech and civil में होना चाहिए आपका। ओके, इसमें सिविल जीए पेपर दोगे आप, जो सब्जेक्ट टेस्ट है इसमें सी एस ए जी ए दोनों में है ना, एक जैसा ही पेपर है। Okay, product design and management, okay, so यहाँ पे आपका ये सारा डिटेल है, आप आराम से पढ़ लेना। मैं बेसिकली सी एस के पर्पज से ज़्यादा वीडियो बना रहा हूँ, आप किसी और ब्रांच के हैं तो भी देख सकते हो। बाका, बाकी आप इस वेबसाइट पे जाके इसका पिन कमेंट में प्रोवाइड कर दूंगा लिंक, तो जाके आराम से चीज़ें पढ़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगी आपको। ओके, एमएस और पीएचडी के लिए आपका ये सारी ब्रांचेस हैं, आप आराम से देख लेना सारा, है ना, सब कुछ देख लेना अपने अकॉर्डिंग जो आपको सूट करता है बेस्ट। ओके, और <clears throat> पीएचडी के लिए सारे सब्जेक्ट्स हैं, सारी ब्रांचेस अवेलेबल हैं, सारा क्राइटेरिया वगैरह सब कुछ दिया है। ओके, फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है, फिर भी आपको लगता है कि यार मेरे को डाउट है, कुछ डाउट है, तो भैया सीधा ईमेल करो या फिर कॉल करो, है ना, मिस कॉल मत करना। ओके, यहाँ पे जी आपका general aptitude, that mean computer science का पेपर, और जीए आपका हो गया जनरल एप्टीट्यूड, तो आपका वो तो आना ही आना है ना। जीए मतलब टेक्निकल और एप्टीट्यूड तो है ही है इसमें सिलेबस में। ओके, डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपके फोर्थ मई है, इस ध्यान ध्यान रख लेना। ओके, कंप्यूटर बेस्ड कंडक्ट होगा एग्जाम, और यहाँ पे मल्टीपल लिस्ट ऑफ सेंटर भी है, सेंटर भी बहुत सारे हैं, मैं दिखा देता हूँ एक बार खोल के। ओके, सेंटर काफ़ी हैं आपके, आंध्र प्रदेश में इतना है, बिहार, आसाम, छत्तीसगढ़ है ना, गुजरात। ओके, मैं एमपी में देख लेता हूँ, तो एमपी में भी सारे सेंटर हैं मेजर सिटी में। ओके ओके <clears throat> एमपी के जो मेजर सिटी हैं उनमें सेंटर हैं आपका। बाकी आप जिस स्टेट से हैं आप रिस्पेक्टिव स्टेट का आराम से लिस्ट देख सकते हैं, ये सब कुछ आपको यहीं पे मिल जाएगा। Okay, admission for MTech program is solely based on written exam which involve aptitude and subject test. Okay, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आराम से डिटेल में पढ़ लेना, अगर पढ़ना नहीं तो जरूरत भी नहीं है। एमटेक के लिए आपका कोई इंटरव्यू वगैरह नहीं है, और M S P H D के लिए आपका इंटरव्यू भी है। Application will need to go through an addition process for details, आप यहाँ पर क्लिक here कर, कर सकते हैं। What do I need to apply, पच्चीस सौ रुपये लगाने पड़ेंगे आपको। एप्लीकेशन आर ओपन है, यहाँ पे मैं न्यू ले न्यू टैब पे आपको ओपन करके दिखाता हूँ, तब तक खुल रहा है। यहाँ पे आप सबसे पहले क्या करना है, आपको न्यू यूजर है तो क्लिक here to रजिस्टर कर देना, रजिस्टर कर देना। आप फॉर्म तो फिल करना जानते ही हैं यार, कोई दिक्कत ही नहीं है, फॉर्म तो आप हाल फिल कर दोगे चुटकियों में। ओके ओके, इतना तो मैच्योरिटी आप में है, है ना। <laughs> डिटेल्ड में आपको एम टेक एम एस का जानना है, आराम से देख सकते हैं ना। डिटेल्ड में एम टेक का मैं दिखा देता हूँ कि क्या है डिटेल में प्रोग्राम, डिटेल में प्रोग्राम क्या है यहाँ पे एम टेक में। जब तक ये ओपन हो रहा है उसके पहले मैं यहाँ पे सिलेबी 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 सिलेबस को इतना शॉर्ट सिलेबी बोलने लगे हैं। Okay <laughs> the syllabi and details of the exam can be found here. Okay, यहाँ मिलेगा सिलेबस, सिलेबी मिलेगी यहाँ पे, जलेबी मिलेगी आपको। ओके, तो tuition fee for MTech program आप देख सकते हैं। Tuition fees for academic year जो है फोर ईयर है, वो सॉरी फोर लाख है ना, और पर ईयर की है ये ना। हॉस्टल फीस और मैक्स अप्रोक्सीमेटली पर सेमेस्टर है, है ना। दी चेंजेस पर ओके, पेमेंट ऑफ इनिशियल, ये सब कुछ देख लेना। लोन वगैरह मिल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इस पे उतना ध्यान देने की जरूरत अभी है नहीं है फिलहाल। फिलहाल हम ध्यान देते हैं कि पहले तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म भर देना है। एग्जाम की डेट चार मई है, आपको दो से पाँच बजे में एग्जाम अटेम्प्ट करना है, वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके अलावा मेन तो है हमारा कि सिलेबस। एक बार हमारा एग्जाम फॉर्म भर गया उसके बाद हमारा क्या बचता है कि हमारा सिलेबस पे सारा ध्यान जाना चाहिए और दबा दबा दब की तैयारी होना चाहिए जबरदस्त तरीके से, है ना, बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी होनी चाहिए। ओके, ये आपका सिलेबस है। The entrance exam consist the following two paper. Okay, general aptitude का पेपर होगा आपका 90 मिनट का, उसके बाद सब्जेक्ट पेपर होगा आपका 90 मिनट का, है ना। तो पहले आपका जनरल एप्टीट्यूड का पेपर होगा, पहले वो खुलेगा, ऐसा नहीं कि आप उसमें स्विच कर दो, जैसे गेट में हम स्विच कर देते ना कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग, तो paper by paper context switching allowed नहीं है, क्वेश्चन बाई क्वेश्चन तो ऑब्वियसली होगी ही अलाउड, है ना। <laughs> ठीक है, सो आपका पहले ये सबमिट हो जाएगा, उसके बाद आई थिंक ये खुलता है। अभी तक जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है, अगर कुछ चेंजेस हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं, कमेंट सेक्शन आपका मैदान खुला हुआ है, है ना, आप लोगों के लिए। ओके, तो general aptitude paper will emphasize on basic aptitude, है ना, वो आपको मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। ये वीडियो है ना, ये है वीडियो आपका एप्टीट्यूड के लिए, और ये 600 की सीरीज आ रही है एप्टीट्यूड के लिए है सब कुछ, तो आप आराम से देख सकते हैं ना। तो ये क्या कह रहा है, basic condition, logical reasoning, basic question computer and mathematics, वही है। एप्टीट्यूड के बारे में इतना ही बोला गया है, लास्ट ईयर भी इतना ही बोला था, वो ज्यादा एप्टीट्यूड के बारे में बोलते नहीं है, है ना। मतलब, अ, आपके पैसेज रीडिंग वगैरह जो सारी चीजें आती हैं, मैंने यहाँ पे दो वीडियो में आसाम से सारी कवर कर रखी है, तो कोई दिक्कत लेने की बात नहीं है। ओके, उसके अलावा आप एक ब्रांच चूज करोगे, जैसे कि मैं कंप्यूटर साइंस की बात करूँ, है ना, कंप्यूटर साइंस एंड Engineering की बात करूँ मैं, okay, computer science and engineering की बात करूँ तो आपका ये सिलेबस रहेगा। सिलेबस और subject paper, engineering mathematics, engineering mathematics common for all है, तीन ब्रांचेस है जो हमारी मेन है ना। एमटेक का सिलेबस की बात करूँ मैं <clears throat> तो आपका एमटेक पे ही फोकस रख रहा हूँ इस वीडियो को पर्टिकुलरली, है ना। एमएस और पीएचडी का आप आराम से गो थ्रू कर लेना। ओके, सो यहाँ पे सीएस और, अ, ईसी और सिविल तीन ब्रांचेस है इसमें, और एप्टी सॉरी Engineering मैथमेटिक्स सबके लिए कॉमन है। Engineering मैथमेटिक्स आपके गेट के सिलेबस में रहता है। उसमें क्या है आपका लीनियर अलजेब्रा, कैलकुलस। कैलकुलस में कुछ कुछ चीजें एक्स्ट्रा हैं, कल कुछ कुछ चीजें एक्स्ट्रा हैं जिनकी क्वेश्चंस भी मैंने ऐड नहीं किए हैं, तो लेटर पॉइंट में ऐड करूंगा अगर जरूरत पड़ेगी। अदरवाइज मैं जो गेट के पीवाईक्यू है ना ऑल ब्रांचेस के, है ना, मैथमेटिक्स के, वो आपको रेफर कर दूंगा, तो आप वहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं, है ना। और कुछ कुछ आपको चीजें एक्स्ट्रा पढ़नी पड़ेंगी, जैसे इंटीग्रेशन, डिफरेंशियल लिमिट, कंटिन्यूटी, ये तो हमारे में था, मतलब गेट में, है ना, मैक्सिमम मिनिमम है, मीन वैल्यू थ्योरम है। पार्शियल डेरिवेटिव नहीं था हमारे गेट सीएससी में, बेसिकली मैं बात करूं। Con-, convergence and divergence of series वगैरह नहीं है, जो टेलर सीरीज वगैरह होती है वो नहीं है हमारे में, और जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो भी नहीं है, और, अ, इनिशियल और बाउंड्री वैल्यू थ्योरम जो आपका डेफिनेट इंटीग्रल होता है ना उसका एप्लीकेशन है ये, है ना। तो ज्यादा कुछ एक्स्ट्रा है नहीं है, आप लोगों ने ऑलरेडी अपने बीटेक में पढ़ी हुई है ये चीजें हैं, तो आप लोग आराम से कर भी पाओगे, है ना। तो अभी तो मैंने ऑलरेडी क्वेश्चंस ऑलरेडी क्रिएटेड, क्रिएट कर लिए थे, है ना। तो, अ, कुछ कुछ चीजों के मैं एक्स्ट्रा टॉपिक, एक्स्ट्रा क्वेश्चन दे दूंगा, तभी तो इस सीरीज का नाम 600 प्लस क्वेश्चन है ना। 600 तो मैं ऑलरेडी सॉरी क्रिएट कर ही चुका हूँ, है ना। तो आपको कोई दिक्कत नहीं जाएगी इनके क्वेश्चंस में। आपको प्रीवियस ईयर के गेट के क्वेश्चंस बता दूंगा कि आप लोग कहाँ से प्रैक्टिस करने हैं, तो आप कर लेना आराम से, कोई दिक्कत जाने वाली आपको है नहीं एक परसेंट भी, है ना। तो आपका मैथमेटिक्स ये हो गया। आप बोलोगे आप हमारे में तो गेट में प्रोबेबिलिटी भी रहता है, तो प्रोबेबिलिटी भाई साहब ये रखा है, प्रोबेबिलिटी थ्योरी ये रखा है डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के साथ में, है ना। घुमा फिरा के दिया है, बात तो वही करी है यार, engineering mathematics plus discrete mathematics तो है ही है पूरा, है ना, कोई दिक्कत ही नहीं है। उसके अलावा आपका डिजिटल लॉजिक हो गया, very very nice subject. C program and data structure, problem solving and basic algorithm, ये आपके जो प्लेसमेंट्स वगैरह बहुत काम आते हैं, कोडिंग इंप्रूव करने के लिए काम आती हैं। तो सिलेबस इन्होंने चुनिंदा दिया है, आई रियली अप्रिशिएट कि सिलेबस बढ़िया दिया है इन लोगों ने, है ना। सिलेबस बढ़िया दिया है, एप्टीट्यूड भी बढ़िया दिया है कि एक बार एप्टीट्यूड स्किल अच्छी होनी चाहिए स्टूडेंट्स की, है ना, एप्टीट्यूड की स्किल अच्छी होनी चाहिए। उसके लिए हम लोगों ने भरपूर इस बार मटेरियल देने का कोशिश करा और दे ही रहे हैं ना। चलो, रिलेशनल अलजेब्रा, रिलेशनल डेटाबेस में आपका फंक्शनल डिपेंडेंसी और एसक्यूएल है, है ना। तो आई थिंक ट्रांजैक्शन और बी, बी प्लस ट्री और ई आर डायग्राम्स वाला पार्ट है नहीं है, और आप कंफर्म भी कर सकते हैं लास्ट ईयर की स्टूडेंट से, है ना, तो वो जो बेहतर रहेगा। कंप्यूटर नेटवर्क है आपका, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ओके। तो गेट में अगर मैं देखा, देखा जाए तो गेट में जो सिलेबस रहते हैं आपके, जैसे टीओसी हो गया, कंपाइलर हो गया, और आपका, अ, सीओए हो गया, और कौन सा है, ऐसे तीन चार सब्जेक्ट हैं जो है नहीं है इसमें, है ना। सो वो, वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो कंप्लीटली यहाँ पे स्टिक रहना है अगर आप पीजी डबल ई की फॉलो कर रहे हैं। बाद में जो गेट के सब्जेक्ट हैं, अगर लेटर पॉइंट में आप गेट का एग्जाम दोगे तो वो प्रिपेयर कर लोगे, तो बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट आपका गेट का सबसेट तो है ही है ही, है ना। गेट के सिलेबस का सबसेट तो है, एप्टीट्यूड वाला सुपर सेट है, है ना। देखो एप्टीट्यूड वाला गेट के से सुपर सेट है, ओके, और टेक्निकल वाला सबसेट है, ओके। आपको दो टर्मिनोलॉजी, अ, एग्जैक्टली पता ही होंगी, सुपर सेट और सबसेट क्या होता है ना। चलो, सो टेक्निकल वाला आपका सबसेट में मान लेता हूँ बिल्कुल है, है ना, सबसेट है आपका। और एप्टीट्यूड तो आपका 90 मार्क्स का आ रहा है, 50 नंबर का आता है, 90 मिनट का है बेसिकली, 50 नंबर का आता है, और काफी सारी इसमें चीजें हैं। तो ये आपका आता है, अ, क्या बोलता हूँ मैं, ये है आपका, अ, subset, sorry super set, okay. So ये चीज आपको ध्यान रखनी है, सिलेबस पे स्टिक रहना है। और आप जब ये सिलेबस की तैयारी कर रहे हो तो 80% तो आप गेट का सिलेबस कवर ही कर रहे हो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, है ना, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है आपको। तो पीजी डबल ई के लिए एग्जाम के लिए आराम से टारगेट करो। अगर गेट 2024 में थोड़ा बहुत इधर उधर हो गया हो, लग रहा है कि मन का कॉलेज ही नहीं मिल सकता, तो IIIT is the best option for you, okay. Fee वगैरह की टेंशन नहीं लो यार, लोन वगैरह मिल जाता है प्रेस्टीज इंस्टीट्यूट में। आप लोग बेहतर तैयार, मतलब बेहतर मेहनत करोगे वहां पर, बेहतर एक इंसान बनोगे तो प्लेसमेंट अच्छा हो जाएगा और सारा लोन वगैरह हो जाएगा एडजस्ट, तो लोग लेते हैं, मतलब अगर फाइनेंशियली सिचुएशन अच्छी नहीं है तो, ओके। सो इस सिलेबस पे स्टिक रहना है, ओके। और आज शाम 6 बजे टेक्निकल के लिए भी, अ, वीडियो लाइव हो जाएगा, तो ये भी आप आराम से देख लेना, ओके। और, अ, कोई भी क्वेरी वगैरह आपकी रहती है ईमेल कर सकते हो या फिर फोन वगैरह भी कर सकते हो। मंडे टू सैटरडे दस बजे से पाँच बजे करने से रात में मन मत करना है ना। <laughs> चलो, और कोई आपको आ, कुछ भी अगर अपडेट आता है तो मैं आपको जरूर बता दूंगा या फिर ग्रुप में शेयर कर दूंगा अगर रखे लगेगा कि वीडियो रिक्वायर्ड नहीं है। तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी है ना। फीस वगैरह <clears throat> एप्लीकेशन फीस की पच्चीस सौ रुपये है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ओके, आज से ही भर रहा है तो मैं तो कह रहा हूँ आज ही भर दो, कोई दिक्कत ही नहीं है। ओके, <clears throat> और कोई दिक्कत आए तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में पूछ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप वगैरह का लिंक लोग पूछते रहते हैं तो वो सब कुछ आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। और आप स्टडी अगर अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, कंसिस्टेंटली नहीं कर पा रहे हैं, तो मेंटरशिप प्रोग्राम अभी भी दो तीन दिन के लिए और ओपन किया है ड्यू टू हाई डिमांड। मतलब लोग बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं कि मेरे को ज्वाइन करना है, और ओनली सीरियस स्टूडेंट्स में अलाउ कर रहा हूँ, है ना। ओनली सीरियस स्टूडेंट्स जो कि रियल में पढ़ना चाहते हैं, रियल में एक सिस्टम के अंदर जुड़ के और रेगुलर स्टडी करना चाहते हैं, और उनका हर वीक में रिव्यू करूंगा। तो ये वीडियो आप आराम से देख सकते हैं और उसमें ज्वाइन कर सकते हैं। दो तीन दिन और मैंने ऊपर रखा, उसके बाद मैं क्लोज कर दूंगा इस प्रोग्राम को। वैसे मैंने काफ़ी एक्सटेंड किया हुआ है, ऑलरेडी सीट काफ़ी पहले फुल हो गई थी जिसका मैंने टारगेट रखा था, बट आप लोग इतना रिक्वेस्ट करते हैं डीएम में कि नहीं भैया मेरे को तो ले ही लो आप, गेट खराब हो गया, तो मेरे को भी दुख सा लगता है कि यार चलो जितना मैं मैनेज कर सकता हूँ कर लेता हूँ, तो है ना। मैंने इसलिए अपनी कैपेसिटी के अनुसार थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया है कि आप लोग आओ, है ना। और जिस तरीके से हम लोगों ने सिस्टम बनाया कि स्प्रेडशीट वगैरह फिल करना सारा सिस्टम बनाया है, तो उसमें आप पार्टिसिपेट करो और बेहतर स्टडी करो, डेली स्टडी करो और अच्छे से करो, है ना। आठ दस घंटे दबा के पढ़ाई करो, तब जाके रिजल्ट आएगा। और जब एक बार आप अच्छे से पढ़ोगे, चीज़ें समझ में आएंगी, तो रिजल्ट आने से कोई रोक नहीं सकता। ये सिलेबस है आपका, सिलेबस पे स्टिक रहना है, है ना। और क्वेश्चन डेली आ ही रहे हैं आपके टेलीग्राम ग्रुप में। ओके, टेलीग्राम ग्रुप में क्वेश्चन आ ही रहे हैं डेली। टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक पिन कमेंट में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं जाएगी आपको, सब कुछ पिन कमेंट में है, बस आपको एक क्लिक करना है और आप सीधा रीडायरेक्टेड हो जाओगे। ओके, तो thank you so much for watching the video. I hope कि आप लोगों को इस चैनल से और जो इस वीडियो से पर्टिकुलर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, है ना। और ऐसी तरीके से आप लोग लगे रहिएगा और हिम्मत नहीं हारनी है, है ना। जीत के आएंगे हम लोग, बस आपको पढ़ाई नहीं छोड़नी है, गिव अप नहीं करना है, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए, है ना। मुस्कुराना भी जरूरी है और पढ़ना भी जरूरी है। ओके, मजबूरी में पढ़ाई नहीं होती है, तो आप लोग आराम से करो। बाकी कोई दिक्कत है, है ना, twenty four into seven into three fifty three sixty five days में अवेलेबल हूँ आप लोगों के लिए, है ना। Thank you so much for watching the video. Bye bye, all the best.